त्रिकोन मिती समीकरण जिस प्रकार एक चर राशी वाले बिजी समीकरणों को हल कर अग्यात राशी X, Y, Z आदी राशी का मान ग्यात करते हैं उसी प्रकार त्रिकोन मिती समीकरण को हल कर अग्यात कोन थीटा का मान ग्यात किया जाता है इस भाग में हम उन त्रिकोण मिती समीकर्णों का अध्यन करेंगे जिन में चर याने की अज्यात कोण थीटा का मान 0 डिगरी और 90 डिगरी के मद्धे हो उधारण 9 समीकरण 2 sin थीटा माइनस 1 इक्वल टू 0 को हल कीजिए यदि 0 डिगरी is less than equal to थीटा डिगरी is less than equal to 90 डिगरी समीकरण त्रिकोण मिती समीकरण के रूप में है और यह समीकरण ऐसे है 2 sin थीटा माइनस 1 इस इक्वल टू 0 यह समीकरण है और इसको हल करना है हल करने का अर्थ है इसमें जो भी अग्यात रासी हो अचर के रूप में जो रासी होगी जो अग्यात होगी वो ग्यात करना तो यहाँ पर यह कौन थीटा है यह अग्यात है और इसको हमको ग्यात करना है लेकिन इसकी शर्ट दी गई है प्रश्ण में कि जब हम theta का मान ग्याद करेंगे तो इस theta का मान 0 अंस और 90 अंस के बीच में अध्वा 0 होना चाहिए अथ्वा 90 अंस इसको हम ऐसे लिखेंगे itä 0 अंस यह चोटा है यह बराबर है थीटा के तीटा अंश के और थीटा अंश बराबर है या छोटा है ये नब्बे अंश के इसका अर्थ ये हुआ कि यहाँ जो थीटा है उसका मान शुन्य भी हो सकता है नब्बे भी हो सकता है और शुन्य और नब्बे के बीच में और भी कोई मान हो सकता है तो वो हमको ग्याद करना है इसके लिए हम ये 1 को दूसरी और भेज़ देते हैं पक्षांतरित करते हैं तो ये हो जाता है 2 sin थीटा is equal to 1 यदि हम 2 को इसके हर में भेज़ दे तो sin थीटा का हमको मान मिल जाएगा यहाँ पर तो ये sin थीटा is equal to 1 upon 2 के रूप में लिखा जा सकेगा अब हमको ये सोचना है कि इस तरफ तो sin थीटा दिया हुआ है हमको ये सोचना है कि क्या हम sin में किसी कितने अंश का मान है जो 1 बटा 2 के बाराबर होता है ये जानते हैं तो त्रिकोन में थी साड़नी यदि हम देखेंगे तो हमको ये मिलेगा 1 बटा 2 किस में sin 3 अंस का मान 1 बटा 2 मिलेगा तो हम 1 बटा 2 किस्थान पर sin 3 अंस लिख देते हैं sin थीटा बराबर यहाँ पर हमने लिख दिया है sin 3 अंस अब यदि हम दोनों तरफ के कोणों की तुलना करें तो यहाँ पर कोण है थीटा और यहाँ पर कोण 30 अंस तो कोणों की तुलना से हमको थीटा का मान मिल जाता है थीटा बराबर 30 अंस अब आप देख रहे हैं कि यह 0 अंस से 90 अंस तक के मान हो सकते थे यहाँ पर थीटा के और 30 अंस इसी के बीच का एक मान है इसलिए इस समीकरन का हल थीटा बराबर 30 अंस ही होगा